बॉलिवुड के दबंग खान यानि सल्मान खान अपनी दरिया दिली के लिए मशूर है वो हमेशा से ही लोगों की मदद करते आए हैं जरूरतमन और बेसारा लोगों की मदद वो अपनी NGO बिंग हुमन के जरिये करते हैं दूसरी और बॉलिवुड में नए चहरों को अपनी परड़क्शन हाउस से लॉंच करते रहते हैं ये ते हो गई सल्मान खान की दरिया दिली की बात अब उनके अगर गुस्से की बात करें तो उनका गुसा सर चढ़कर बोलता है और जो उनके गुस्से का शिकार हो गया सो हो गया सल्मान खान उसे कभी नी माफ करते हैं आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कि एक टाइम ऐसा भी था कि बॉलिविड के सूपर स्टार सल्मान खान अबनेता रनवीर सिंग को कुरसी उठा कर मारना चाते थे रनवीर सिंग से इतना ज़्यादा गुस्से में हो गये थे कि वो रनवीर सिंग को मारना चाते थे दरसे ये बात साल 2016 की है जब सल्मान खान और उसका शर्मा स्टारर फिल्म सुल्तान रिलीज हुई थी उसमें अबनेता रनवीर सिंग मुंबई में नहीं थे और वो सल्मान खान की फिल्म सुल्तान नहीं देख पाई इसलिए वो पैडिस के लोकल थेटर में गए और वहाँ पर उन्होंने सल्मान खान की फिल्म सुल्तान देखी सुल्तान देखने के बाद रनवीर सिंग को इतना मज़ा आया कि वो सीड से खड़े हो गए और वो डांस करने लगे रनवीर सिंग को डांस करता देख वहाँ पर मौझूद लोगों ने भी उनका साथ दिया और उन्हों ने भी रनवीर सिंग के साथ डांस किया जब ये बाद सलमान खान को पता लगी तो वो काफी गुसे में हुए और उन्होंने कहा कि रनवी सिंग को ऐसा नहीं करना चाहिए था उन्होंने ठेटरस में मौझूद लोगों का ध्यान दर्शकों को उन्होंने ठीक से फिलम देखने को नहीं दी कुछ दिनों बाद सलमान खान ने एक प्रेस कानफरेस के दोरान इस मामले पर बात चीट करते हुए कहा कि मुझे जब ये बात पता लगी रनवी सिंग के बारे में तो मुझे काफी गुसा आया मैं अगर वहाँ पर मौझूद होता तो मैं उसे पुर्शी खीच कर मारता तो इस तरह सलमान खान ने अपना गुसा जाहिर किया था रनवी सिंग के उस रविये पर वैसे देखा जाए सलमान खान की फिल्मों की दिवानगी ही इतनी है कि लोग अपने आपको रोक नहीं पाते हैं और ऐसे में रनवी सिंग भी अपना आपाक होकर थेटर में ही डांस करने लगे थे